नमस्कार दोस्तों, मैं Sumit Chaudhary success plus academy platform पर आप सभी का हार्दिक स्वागत करता हूं। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं द Inca religion के बारे में या religion of the Inca empire के बारे में, जो कि प्री हिस्पैनिक पीरियड में दक्षिण अमेरिकी महाद्वीप की एक सभ्यता का religion था। अब प्री हिस्पैनिक पीरियड या प्री कोलंबियन एरा किसको कहते हैं, अगर हम अमेरिका के इतिहास की बात करें, और अमेरिका देश की बात यहाँ पे मैं नहीं कर रहा हूँ, अमेरिकी महाद्वीपों की बात कर रहा हूँ। आप जानते ही होंगे कि नॉर्थ अमेरिका और साउथ अमेरिका दो महाद्वीप हैं। तो आप ये भी जानते होंगे कि यूरोप से, स्पेन से स्पेसिफिकली चल के एक यात्री जिसका नाम था क्रिस्टोफर कोलंबस, वो चौदह सौ बानवे में यहाँ पे अमेरिका की ज़मीन पे पहुँचा और उसने यहाँ पे आके देखा कि यहाँ पे तो एक नई दुनिया है जो कि बाकी यूरोपियंस को पता ही नहीं है, और इस दुनिया में नई नई सभ्यताएं रह रही हैं और एक दो नहीं बल्कि दर्जनों की संख्या में यहाँ सभ्यताएं रह रही हैं। इन सभ्यताओं को मैंने एक साथ इस वीडियो में आपको पढ़ाया था कि North America, Mesoamerica, South America में कौन-कौन सी सभ्यताएं रही और उनके अलग-अलग रहस्य थे, कैसे उनका Rise हुआ, कैसे उनका डिक्लाइन हुआ। हमने उसी दौरान चलते-चलते कई सभ्यताओं का अध्ययन किया, जैसे हमने एज़टेक सिविलाइजेशन का अध्ययन किया, मायन सिविलाइजेशन का अध्ययन किया, ओल्मेक सिविलाइजेशन का अध्ययन किया, और इवन हमने ओल्मेक के बाद ये इनका जो सभ्यता है इसका भी अध्ययन कर लिया है। इसके इतिहास को हम डिटेल में पढ़ चुके हैं। ये वीडियो मैंने अभी रिसेंटली बनाया था, इसको आपने अगर नहीं देखा तो इसको जाके जरूर देखिएगा कि ये Inca empire के लोग किस तरह से रहते थे, इनका पॉलिटिकल स्ट्रक्चर, इनकी जियोग्राफी, इनका सोशल स्ट्रक्चर और इनका Rise एंड फॉल, सारी बातें मैंने वहाँ पे डिस्कस करी थी। आज के इस वीडियो में हम स्पेसिफिकली इनके religion की बात करेंगे। दुनिया भर में कई बड़ी सभ्यताएं रही और उनके अपने अपने रिलीजियस बिलीफ थे, उनके बारे में हम पढ़ते आ ही रहे हैं। हमने रोमन सभ्यता का इतिहास पढ़ा, उनके religion की बात करी, ग्रीस का जो सभ्यता है उसका पूरा हमने अध्ययन किया, उनके Rise एंड फॉल तक की बात करी और उनके religion की भी बात करी। हमारे इंडस वैली सिविलाइजेशन के बारे में भी हम पढ़ चुके हैं, लेकिन इसके बारे में मैं और भी वीडियोस लेके आऊँगा। यहाँ पे माया, एज़टेक, इन सभी के बारे में पढ़ चुके हैं। अब फाइनली इस दक्षिण अमेरिकी महाद्वीप की इस इनका सभ्यता के लोगों के बिलीफ की हम बात करेंगे कि ये लोग किस तरीके के बिलीफ्स में मानते थे। Inca empire जो है उसका नाम है the realm of four parts, यानी चार छोटे भागों से मिलकर ये साम्राज्य बना था और काफी बड़ा साम्राज्य था। ये तो इनका मेन पार्ट है, बाकी ये यहाँ से लेके यहाँ तक पूरे अगर पैसिफिक ओशन के सेंटर से ये किनारे की बात करें दक्षिण अमेरिकी महाद्वीप में, तो ये पूरा यहाँ तक फैला हुआ था। बड़ा साम्राज्य था इनका और थर्टीन सेंचुरी से लेके सिक्सटीन सेंचुरी के बीच में रहा है ये। थर्टीन से लेके सिक्सटीन सेंचुरी के बीच में रहा, जब तक कि यूरोपियंस यहाँ पे आके और स्पेनिश लोगों ने इनको हरा नहीं दिया और हराने के बाद ही इनको यहाँ से ख़त्म नहीं कर दिया। तो पूरा Inca empire के बारे में हम पढ़ चुके हैं वैसे तो, लेकिन फिर भी मैं आपको एक ब्रीफ इंट्रोडक्शन दे देता हूँ कि प्री कोलंबियन एरा में या प्री हिस्पैनिक पीरियड में, प्री हिस्पैनिक का मतलब यह है कि स्पेनिश लोगों के यहाँ आने से पहले के पीरियड में जो सभ्यताएं यहाँ पे पनप रही थी उनमें से एक सभ्यता थी इनका सभ्यता, और ये थर्टीन सेंचुरी में स्टैब्लिश होती है। काफ़ी इनका पॉलिटिकल जो सिस्टम था और सोशल स्ट्रक्चर था वो काफ़ी कॉम्प्लिकेटेड सा था, लेकिन इनकी इंजीनियरिंग और इनका जो आर्किटेक्चर था वो काफ़ी एडवांस्ड था। इनका रोड जो स्ट्रक्चर था जिसमें बहुत लंबी रोड्स जो है, इनका पूरा राज्य जो है उस रोडों से जुड़ा हुआ था और उसके थ्रू वो कम्युनिकेशन बेहतर कर पाते थे, अपना व्यापार अच्छे से कर पाते थे। इनकी खेती भी बच बढ़िया थी क्योंकि ये टेबल लैंड्स और टेरेस फार्मिंग भी करना जानते थे। और इनका अगर जियोग्राफी की बात करें तो ये मेनली इनकी जियोग्राफी थी। 1230 के आसपास के क्षेत्र समय में यहाँ पे इनका एक तरह से ओरिजिनेशन होता है। यहीं पे इनका जो किंगडम ऑफ कुर्जो है, कुर्सो जो है, जो इनकी राजधानी भी बनी बाद में, वहाँ पे ये फैलना शुरू होते हैं। और उसके बाद धीरे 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 करके इनका एक्सटेंड होने लग जाता है नॉर्थ वार्ड और साउथ वार्ड दोनों तरफ इनका एक्सटेंड होने लगता है। 1400 और चौदह सौ के तिरसठ के समय पंद्रहवीं शताब्दी में अपने पीक पे पहुंचने लग गए थे। उसके बाद देखिए चौदह सौ तिरानवे में ये मैप जो है यहाँ तक पहुंच गया। यहाँ पे अर्जेंटीना तक, चिले से लेके अर्जेंटीना तक इनका साम्राज्य फैल गया। और इनका रोड मैप अब इसमें दिख रहा है कि कितनी इनकी एक्सटेंसिव रोड सिस्टम था इनका, काफ़ी अच्छे से डेवलप था और काफ़ी पॉपुलर सिविलाइजेशन था ये उस दौर का। तो उस तरह से चलता आ रहा था। काफ़ी कुछ इन्होंने अचीव किया सोशली, इकोनॉमिकली अच्छे से इन्होंने ग्रो किया। agriculture बहुत बेहतर था, टेक्सटाइल में अच्छा काम कर रहे थे, मेटलर्जी भी बेटर थी। लेकिन उसके बाद अपने हाईएस्ट अचीवमेंट्स के ऊपर पहुंचने के बाद भी फाइनली स्पेनिश लोगों ने इस इनको सिक्सटीन सेंचुरी में हरा दिया और हराने के बाद ये साम्राज्य जो है पंद्रह सौ बहत्तर में तकरीबन समाप्त हो गया। और वहाँ पे धीरे धीरे करके इस साम्राज्य के जो लोग हैं वो भी आपको ख़त्म होते हुए दिखेंगे, क्योंकि एक यूरोपियंस जो है अपने साथ बीमारियां भी लेके आए थे, जिसमें स्मॉल फॉक्स एक ऐसी डिजीज़ थी जो कि अमेरिकी महाद्वीप की बहुत बड़ी तादाद को खा गई थी। तकरीबन अगर आप बात करें एज़टेक एम्पायर की तो उसकी साठ परसेंट आबादी जो है वो स्मॉल फॉक्स से मारी गई। वैसे ही इनका एम्पायर की भी साठ से पैंसठ प्रतिशत की आबादी जो है वो स्मॉल फॉक्स से ख़त्म हो गई। तो क्योंकि उन बीमारियों का इलाज नहीं था और इनके लिए वो एकदम इनके ऊपर अटैक हो गई, तो ये उससे सर्वाइव नहीं कर पाए। फाइनली बात करते हैं हमारे मेन टॉपिक की, वो है इनका religion. Inca religion जो है वो एक ऐसा religion था जिसमें, जिसको हम कह सकते हैं पॉलीथिस्टिक religion था। एक ऐसा religion जिसमें बहुत सारे देवताओं की पूजा होती है, एक ऐसे ग्रुप्स ऑफ बिलीव थे जिसमें कई सारे रिचुअल्स होते थे, इनके mythological बिलीव थे, इनका एक क्रिएशन मिथ था कि इस संसार का और इनके साम्राज्य का उदय कैसे हुआ। बहुत सारी कॉम्प्लिकेटेड सी सिचुएशंस थी जिनको ये एक साथ समाहित करके अपने religion के अंदर सजोए रखते थे। इनकी सोसाइटी के ऊपर, इनकी politics के ऊपर और इनकी history हो या फिर इनके राजा राजाओं को शासन चलाने का तरीका हो, उसमें religion की एक महत्वपूर्ण भूमिका थी। राजा को भी काफ़ी उसके अंदर प्रिविलेज मिलती थी, उसको भी एक तरीके का ए, मतलब एक पद प्राप्त था कि इनका religion का जो राजा है वो ईश्वर का प्रतिनिधित्व करता है। जो इनके गॉड थे, सन गॉड इंती, उनके द्वारा बनाया गया राजा है। तो राजा की भी एक पॉलिटिकल महिमा के अतिरिक्त उसकी एक महत्व जो है वो रिलीजियस पॉइंट ऑफ व्यू से भी होता था। तो politics में भी इन्वॉल्वमेंट था religion का, और सोसाइटी के ऊपर तो religion का प्रभाव होता ही होता है, वो भी था। ये चीजें थी। कम्युनिटी लाइफ जो थी वो religion से काफी, रिलीजियस बिलीफ से काफी जुड़ी हुई थी। इनके यहाँ पे बहुत बड़े स्तर पे सेक्रीफाइस भी होते थे, जिसमें human sacrifice भी एक बहुत बड़ा एलिमेंट है। मानव बलि यानी इंसान को अपने प्राणों की आहुति तक देनी पड़ रही है अपने देवताओं को अपीज करने के लिए, खुश करने के लिए। ऐसी चीजें आपको अमेरिकी महाद्वीप के कई सभ्यताओं के कई religion में देखने को मिलती हैं, चाहे एजटेक religion हो, ओल्मेक religion हो, मायन religion हो, इसमें आपको देखने को मिलता है कि human sacrifice होते थे और यहाँ पे भी होते थे। agriculture हो, गवर्नमेंट ब्यूरियल्स हो, कई ऐसे छोटे मोटे सिस्टम थे। इसके अलावा एंसेस्टर्स का भी इनके यहाँ पे इन्फ्लुएंस होता था। एंसेस्टर्स मतलब जो हमारे पूर्वज रहे हों, तो पूर्वज जो होते थे इनका लोगों को उनके उनको ये पूजते थे। तो पूर्वजों की पूजा होती थी, देवताओं की पूजा होती थी, और उनके साथ साथ कई सारे बिलीफ जुड़े हुए थे, कई सारे रिचुअल्स जुड़े हुए थे, ट्रेडिशंस जुड़े हुए थे, कस्टम्स जुड़े हुए थे। ये चीज थी। और एक सोशल हायरार्की भी थी इनके यहाँ पे सिस्टम में कि एक जो इनका लोग थे स्पेसिफिकली, जिन्होंने धीरे धीरे करके कुस्को के क्षेत्र में कंट्रोल करके अपने साम्राज्य का एक्सटेंड किया था, एक्सपेंशन किया था, उन लोगों के पास जो है सोसाइटी के अंदर एक हायरार्की में ज़्यादा अच्छे पद हुआ करते थे और वो सोशल हायरार्की में अपने आप को ऊपर मानते थे। और वो दूसरे जो छोटे सिविलाइजेशंस थे जिनको उन्होंने एक्सपेंड किया था, जिनको उन्होंने जीत के अपने राज्य में मिलाया था, उनका एक्सप्लॉयटेशन भी करते थे और अपने religion को उनके ऊपर थोपते भी थे। ये भी आपको चीज़ें यहाँ पे देखने को मिलती हैं। लेकिन साथ ही साथ इनका लोगों ने उनको कुछ अच्छी चीज़ें भी दी हैं। इकोनॉमिक एक्सेस पे अगर स्पेशली बात करें तो कई सारी वेलफेयर स्कीम्स चलाई हैं जिसकी वजह से इनका साम्राज्य के लोग जो हैं ओवरऑल जो है ग्रो कर रहे थे। रिलीजियसली उनके खुद के बिलीफ जो थे, जो इनका लोगों के अंडर आए, उनके खुद के चले गए और इनका लोगों ने उनके ऊपर अपने religion को थोपा, लेकिन इसके बावजूद भी उनको कई जगहों पे ग्रो करने का मौका भी मिला। ये चीजें आपको ध्यान रखनी है। तो पॉलीथिस्टिक religion था, कई सारे देवताओं की पूजा होती थी। यहाँ पे local, रीजनल और pan-regional gods हुआ करते थे। मतलब कुछ ऐसे देवता थे जो कि एक क्षेत्र में ही जिनको पूजा जाता था, एक कुछ बड़े क्षेत्र में पूजा जाता था, और एक ऐसे थे जो कि पूरे पूरे साम्राज्य के अंदर जिनकी पूजा की जाती थी। जैसे गॉड इंता, इंती गॉड हैं, सन गॉड हैं जो कि वीराकोचा गॉड हैं जो कि क्रिएटर गॉड हैं, उनकी पूजा होती थी। आगे उनकी हम बात करेंगे, ठीक है। तो ये चीजें होती थी, गॉड्स की पूजा होती थी, एंसेस्टर्स की पूजा होती थी, और उस समय पे ज्यादा पूजा होती थी जब इनको जरूरत होती थी। वो एक सामान्य एक ह्यूमन टेंडेंसी भी है, जब इंसान को जरूरत होती है ईश्वर की, जब वो सोचता है कि उसका खुद जोर नहीं चल रहा किसी चीज़ पे, तो वो उसकी तरफ भागता है जिसमें वो बिलीव करता है, एक सुपरनेचुरल पावर जिसमें वो बिलीव करता है, जो करते हैं उनकी मैं बात कर रहा हूँ। तो जब कोई ड्रोट आता था, सूखा पड़ता था, बाढ़ आती थी, या फिर कोई भूकंप आता था, डर लगता था इनको, डिजास्टर्स होते थे, नेचुरल डिजास्टर्स, तो ये ईश्वर को पूछते थे, उनके प्रति रिचुअल्स करते थे, सेक्रीफाइस भी करते थे कि ईश्वर हमसे नाराज है और हमने कुछ गलती कर दी, तो उनको ज़्यादा एक तरह से सम्मान दिया जाता था। सोसाइटी के अंदर जो इनका लोग थे, उनकी जो एक ग्रुप था, सोसाइटी थी, एक क्लास थी, मतलब बेसिकली यहाँ पे जैसे यहाँ पे राइज होता है, मैं आपको मैप में दिखाऊंगा कहीं पे, मान लीजिए इनका लोगों का यहाँ पे राइज होता है कुस्को में, तो यहाँ पे कुछ लोग थे जो इनका कम्युनिटी के थे, उन्होंने एक्सटेंड किया, तो जिन जिन क्षेत्रों में वो गए तो उन क्षेत्रों में जाके उन्होंने रूल किया, लेकिन रूल करने वाले ये लोग जो थे इनकी संख्या तो कम ही थी, ये क्लास हायरार्की में सबसे ऊपर थे और इन्होंने बाकी लोगों पे रूल किया, उनको उतने अधिकार नहीं दिए और उतना उनको, ए, प्रिविलेज नहीं थी जितना कि इनके पास थी। तो इनके पास प्रिविलेज पोजीशन भी थी, ये अपनी सुपीरियरिटी को, ए, स्प्रेड भी करते थे और सोसाइटी के ऊपर थोपते भी थे। ये इनका एक थोड़ा सा आपको डिक्टोरियल स्वरूप भी देखने को मिलता है। इनका जो साम्राज्य है, इनका जो Empire है, उसके जस्ट पहले दो और सिविलाइजेशंस यहाँ पे रह रहे थे, एक था वारी सिविलाइजेशन और एक था एंशिएंट तिवानाको सिविलाइजेशन। ये देखिए वारी सिविलाइजेशन, ये पेरू वाले क्षेत्र में था। एक तिवानाको Empire था जो कि 500 से 1000 एडी के आसपास के क्षेत्र में बोलाविया वाले क्षेत्र में, बोलीविया वाले क्षेत्र में था। तो इन साम्राज्य के बाद जस्ट जो बड़ा सिविलाइजेशन आया वो था Inca Empire. और ये जो सभ्यताएं हैं इनको मेनली एंडीज सिविलाइजेशन कहते हैं, क्योंकि एंडीज माउंटेन रेंज के क्षेत्र में फैली हुई थी। एंडीज माउंटेन रेंज आपको पता होगा ना, दुनिया की सबसे बड़ी माउंटेन रेंज है, 8900 किलोमीटर लंबी है ये माउंटेन रेंज, किलोमीटर या माइल्स, थोड़ा सा इसमें ध्यान रखिएगा, एक बार चेक कर लीजिएगा गूगल करके, लेकिन का सबसे लंबी माउंटेन रेंज है। यहाँ पे कई सभ्यताएं रही, उनमें से ये वारी भी थी, तिवानाको भी थी, और उसके बाद Inca civilization आई। तो Inca civilization के ऊपर इन वारी सिविलाइजेशन और टिवानाको सोसाइटी का काफी प्रभाव पड़ा, क्योंकि इनसे जस्ट पहले ये लोग थे। तो एक तरह से यहाँ के local लोगों के ये एंसेस्टर्स तो हो ही गए ना, तो इनके जो बिलीव थे, इनके जो रिचुअल्स थे, इनकी जो ट्रेडिशंस थे, उनका प्रभाव कहीं ना कहीं जो है इन इनका लोगों के ऊपर भी पड़ता है। और इनके कस्टम्स में, इनके ट्रेडिशन में कई चीज़ें ऐसी देखती, देखने को मिलती हैं जो इन वारी लोगों के पास थी, इन टिवानाको के थे। और स्पेसिफिकली टिवानाको का ज़्यादा प्रभाव पड़ा। टिवानाको की जो पहले की होली साइट्स थी, सेक्रेड साइट्स थी, उन्हीं को अपना लिया आगे चल के इनका लोगों ने, और वहाँ पे उनके कई सारे आपको देखने को मिलते हैं कि सेम जगह आपको अवशेष देखने को मिलते हैं, रुइंस देखने को मिलते हैं, जब भी आर्कियोलॉजिकल खुदाई होती है, एविडेंस देखने को मिलते हैं। क्रिएशन मिथ क्या है? क्रिएशन मिथ क्या होता है? सबसे पहले तो हर एक जो religion है, ज्यादातर जो religion है जिनके अंदर मिथ्स होते हैं, जिनके अंदर स्टोरीज होती हैं कि इस ब्रह्मांड का निर्माण कैसे हुआ, यहाँ पे स्वर्ग लोक है कि धरती लोक है कि पाताल लोक है कि डीमन लोक है कि पांच लोक है कि तीन लोक है, ये सब बातें जो होती है ना कि धरती का निर्माण सबसे पहले कैसे किया, ईश्वर के आधार पे जो धारणा दी जाती है, उस धारणा के हिसाब से इस Inca civilization के लोगों की क्या मान्यताएं थी उसकी हम थोड़ी सी बात कर लेते हैं। इनका लोगों का मानना था कि ये जो धरती है इसका निर्माण जब हुआ तो सबसे पहले लेक टिटिकाका बनाई गई।
ले, लेक टिटिकाका जो है जहां पे है, जो दुनिया की सबसे बड़ी मीठे पानी की झील मानी जाती है ना, दक्षिण अमेरिका में है ये। इस लेक टिटिकाका के आसपास के क्षेत्र में ही सबसे पहले दुनिया का निर्माण हुआ। मतलब हर जो religion है जैसे कि अपने आप को सेंटर मानता है ना कि हम ही हैं केंद्र में, बाकी दुनिया तो बाद में आई, तो वैसे ही इनका भी ये मानना था कि लेक टिटिकाका के पास ही यहाँ पे निर्माण हुआ, यहीं पे ब्रह्मांड का निर्माण हुआ। ब्रह्मांड नहीं मतलब यहीं पे ह्यूमन सिविलाइजेशन का निर्माण हुआ। और ये जो एंडीज लोग हैं जिनके जहां पे ये रहने लग गए थे, इसी क्षेत्र में हुआ है। और निर्माण किसने किया है? क्रिएटर गॉड वीराकोचा ने। वीराकोचा जो है उनका एक बड़ा नाम भी है, देखा वराकोचा, पलाकोचियो, सिंपली इनको वीराकोचा कहा दिया जाता है। इन्होंने सबसे पहले लेक टिटिकाका के पास आके पहले तो सन का निर्माण किया, सन यानी कि सूरज, सूर्य का निर्माण किया ताकि सबसे पहले रोशनी मिल सके। रोशनी नहीं थी सबसे पहले, इससे पहले डार्कनेस थी, अंधेरा था, उसके बाद सबसे पहले सन बनाया और उसके बाद एक जायंट्स की रेस बनाई। जायंट्स मतलब बड़े-बड़े दानव बना दिए इन्होंने, ह्यूमंस को नहीं बनाया, दानवों को बना दिया। लेकिन ये बहुत बड़े थे और जो इनका पर्पस था कि एक सिविलाइजेशन बनाना है उसमें फुलफिल नहीं हो रहा था। ह्यूमन जैसे ये नहीं थे, ये बड़े जायंट्स थे। और ये जो रेस थी जायंट्स की, इसने वीराकोचा को अपसेट कर दिया क्योंकि ये ग्रीडी थे, ये बहुत ज़्यादा एरोगेंट थे और ये वीराकोचा को ही भूल गए थे। तो इनको एक तरह से पनिशमेंट की तरह इनको पत्थरों में और नेचुरल फीचर्स में तब्दील कर दिया। इन सारे जायंट्स को तब्दील कर दिया कि कोई पहाड़ बन गया, कोई पेड़ बन गया, कोई नदी झरना बन गया, कोई कुछ बन गया, नेचुरल चीजें बन गई, पत्थर बन गए, चट्टान बन गया, इस तरह से चीजें हुई। तो ये मतलब अलग सी आपको माइथोलॉजी लग रही है ना कि वीराकोचा ने सबसे पहले लेक टिटिकाका के पास आके सूरज बनाया, सूरज बनाने के बाद बड़े-बड़े जायंट्स बनाए, लेकिन वो जायंट्स जो हैं वो इनका पर्पज फुलफिल नहीं कर रहे थे। कौन सा पर्पज? कि एक सिविलाइजेशन का निर्माण करना है, वो सिविलाइजेशन नहीं बन रहा था। तो इन्होंने गुस्से में आके इन जायंट्स को, इन बड़े-बड़े राक्षसों को ही क्या बना दिया, नेचुरल रिसोर्सेज बना दिया। जैसे कि धरती के ऊपर जो भी चीजें आपको मिलती हैं, चाहे वो पत्थर हों, चट्टाने हों, झरने हों, या फिर और जो भी चीजें हैं, पेड़ पौधे हों, वो सब इनसे बना दिया। तो ये हैं क्रिएटर गॉड वीराकोचा। वीराकोचा का बहुत महत्वपूर्ण योगदान है। ये हैं लॉर्ड किंग सॉरी गॉड इंती, इंती मतलब सन गॉड जो है, ये दो सबसे महत्वपूर्ण गॉड्स हैं इनके। तो ये सब चीजें होती है। फिर वीराकोचा क्या करते हैं, अब वो जो रेस थी उसको तो नेचुरल रिसोर्सेज में बदल दिया, नेचुरल चीजें बन गई, वो तो पहाड़ पत्थर और चट्टाने बन गई। अब वीराकोचा ने क्या किया कि एक बड़ा, उसको बहुत बड़ा फ्लड आया जिससे वो एक क्लीन हो गया, अर्थ पूरी तरह से क्लीन हो गया। और उसके बाद तीन सिर्फ तीन ह्यूमंस को इन्होंने जीवित रखा, तीन ह्यूमन बनाए, वो भी यहीं लेक टिटिकाका के पास ही उनको छोड़ा। और उसके बाद मून, स्टार्स, ये सब चीज़ें उन्होंने बना दी, सन बना दिया, ये सब चीज़ें बना दी। और उसके बाद खुद एक बैगर के तौर पे और एक संन्यासी जैसे बन गए। कौन टिकी एक नाम दिया जाता है कि वो वही थे, सन वीराकोचाई थे, खुद भी एक तरह से यहाँ पे रहने लगे और इस किस तरह से प्रिजर्व करना है इस पूरी सिविलाइजेशन को, उसका ध्यान वो रखने लग गए। अब उन्होंने तीन लोगों को बचाया था। ये तीन लोग कौन थे उनकी हम बात करेंगे। एक तो थे मोनका कोपाक और माना मामा ओकलो। ये मैंको कोपाक जो है इनको एक देवता की तरह भी पूजा जाता है और ये पहले राजा भी माने जाते हैं। उनकी वाइफ थी मामा ओको, इनको बनाया और ये माने जाते हैं कि धरती के ऊपर पहले ह्यूमन बींग्स थे। जैसे एडम और ईव की कहानी है ना क्रिश्चियनिटी में, जैसे मन्नू की कहानी है हिंदुइज्म में, जैसे कि आदम की कहानी है इस्लाम के अंदर, वैसे ही यहाँ पे मैनको कैपैक और मामा ओकलो की कहानी है इनका religion के अंदर। और ये वो लोग थे जो पहले थे और उसके बाद इनके ही संतान जो है वो आगे चल चल के इनका लोग बने। ये सब चीजें इनका बिलीफ था। तो ये चीजें हैं। उसके बाद एक और क्रिएशन मिथ में ही एक कहानी ये भी है कि टेम्पो को, को कोको नाम की, जिनको इसका ट्रांसलेशन होता है हाउस ऑफ विंडोज नाम की गुफाएं थी, तीन गुफाएं थी जहां से पहले इनका लोग जो है वो निकल के आए। और उनमें भी नाम यही माना जाता है कि मैन को कैपॉक और उनकी वाइफ और या फिर उनकी सिस्टर भी कई जगह लिखा जाता है मामा कोलाप, ये निकल के आए। और उसके बाद आगे चल के उनके तीन बच्चे हुए और उसके बाद धीरे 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 ग्रो करके एक सभ्यता यहाँ पे पैदा हो गई। तो ये तो क्रिएशन मिथ है, क्रिएशन मिथ है, उसका आर्कियोलॉजिकल क्या मिथ एविडेंस है, किस तरह से हुआ, वो मैंने आपको Inca Empire में बताया है, वो आप जाके देख सकते हैं। तो मैनका कोपाक जो है, मैनको कोपाक ये इनके पहले धरती पे पहले मानव माने जाते हैं, इनके सबसे पहले एंसेस्टर माने जाते हैं और साथ में इनको एक गॉड की तरह भी पूजा जाता है। उसके बाद इन्होंने चांका लोगों को हराया। चांका लोग जो इस कुस्को क्षेत्र में ही रहते थे और यहाँ पे कुस्को के आसपास के क्षेत्र में इसको अपनी राजधानी बना के किंगडम ऑफ कुस्को की शुरुआत करी कुस्को वैली में। तो यहाँ पे इनकी राजधानी भी बनती है और उसके बाद तो ये इनका एक्सपेंशन हो गया, बड़े एम्पायर बना ही लेते हैं। तो धरती का ये वाला जो क्षेत्र जहाँ पे एंडीज माउंटेन्स हैं, यहाँ पे ये साम्राज्य आपको देखने को मिलता अगर आप थर्टीन से लेके सिक्सटीन सेंचुरी के बाद वहां पे जाते तो। अब मिलते हैं सिर्फ रुइंस। इनका गॉड्स की हम बात कर लेते हैं। इनका religion में कौन कौन से गॉड्स थे? पॉलीथेस्टिक religion था तो बहुत सारे गॉड्स थे। बहुत सारे गॉड्स में जो प्रोमिनेंट गॉड्स थे उनकी बात करते हैं। एक तो थे वीराकोचा, जिनको क्रिएटर गॉड माना जाता है, जिन्होंने सभी लिविंग चीजों का निर्माण किया। अपू इलापू जो हैं वो एक और गॉड माने जाते हैं जिनको रेन गॉड कहा जाता है। इनकी पूजा तब होती थी जब उनकी उनको लोगों को इनका लोगों को रेन की जरूरत होती थी। अय्यार काची जो हैं वो एक हॉट टेम्पर गॉड माने जाते हैं। डिस्ट्रक्शन इनकी वजह से होता है और माना जाता है जैसे अर्थक्वेक आया, कोई बड़ा सूखा हुआ या कोई बड़ी कोई दिक्कत हुई होती थी तो इनका मानना था कि ये देवता जो हैं अय्यार काची, ये नाराज हैं, इनको खुश किया जाए और इनके लिए सेक्रीफाइस होते थे, इनको अपीज करने के लिए बहुत तरीके के रिचुअल्स होते थे, ठीक है। उसके अलावा इलापा एक और गॉड है, गॉडेस हैं ये actually, goddess of lightning and thunder इनको माना जाता है। जैसे कई रिलीजन्स में जो गॉड ऑफ लाइटनिंग और थंडर हैं वो मेल गॉड माने जाते हैं, जैसे कि हिंदुइज्म में इंद्र को माना जाता है और जुपिटर को माना जाता है रोमन माइथोलॉजी में, और जीउस को माना जाता है ग्रीस ग्रीक माइथोलॉजी में। वैसे यहाँ पे जो गॉडेस ऑफ लाइट और थंडर है वो देव मेल नहीं बल्कि फीमेल है, उनका नाम इपाला है, इलापा है। उसके अलावा सन गॉड इंती हैं, इंती बहुत महत्वपूर्ण है इनके यहाँ, और वीराकोचा बहुत महत्वपूर्ण है। सबसे इंपॉर्टेंट ये दो गॉड हैं जिनको ऊपर मैं स्टार मार्क कर रहा हूँ, ये हैं। तो ये सन गॉड हैं और ये पैट्रन डाइटी थे कुस्को सिटी के, जो कि इनकी राजधानी थी। तो कुस्को जो कि राजधानी थी और केंद्र में थी, राजा भी इनको मानते थे, अपना इष्ट देव मानते थे। तो इंती के टेम्पल आपको बहुत ज्यादा देखने को मिलते हैं। आर्कियोलॉजिकल एविडेंस जब देखते हैं हम Inca Empire का, तो वहां पे इंती का सबसे ज्यादा आपको देखने को मिलता है, ठीक है। उसके अलावा कोयुची जो है एक और गॉड है जिनको रेनबो गॉड कहा जाता है, कनेक्टेड विद फर्टिलिटी से ये कनेक्टेड है कि फर्टिलिटी से रिलेटेड, जैसे बच्चों का जन्म होना और जमीन से अगर आप पेड़ भी उगा रहे हैं, आप खेती भी कर रहे हैं, तो वो भी फर्टिलिटी का ही एक माध्यम, वो भी एक फर्टिलिटी है, तो उससे कनेक्टेड है। मामा किला जो है वो मदर मून है, जो इंती की वाइफ है। जैसे इंती जो है वो सन गॉड हैं और इनकी वाइफ जो है वो मून गॉड है, तो मामा किला उनकी वाइफ है। उसके अलावा कई सारी गॉडेस हैं यहाँ पे। मामा ओक्लो जिनको क्रिएटर ऑफ विजडम कहा जाता है, इन सभी सिविलाइज लोगों को जो विजडम दी वो इन्होंने मामा ओक्लो ने दी। जैसे हिंदुइज्म में सरस्वती देवी हैं, वैसे ही यहाँ पे मामा ओक्लो उस तरह सा उनका थोड़ा सा पद है। एकदम कंप्लीटली एक दूसरे से कंपेयर नहीं कर रहा हूँ मैं किसी भी देवता को यहाँ पे, मैं आपको एक रेफरेंस के तौर पे बता रहा हूँ। और क्योंकि हम इंडिया में हैं, हिंदी में मैं बात कर रहा हूँ, तो आपको वो चीज़ें हिंदुइज्म ज़्यादा क्लिक करके आप इजीली समझ सकते हैं, इसलिए मैं उसका एग्जाम्पल दे रहा हूँ। मैन को कोपैक कैपैक जो हैं, जो कि पहले ह्यूमन बीइंग माने जाते थे, पहले एंसेस्टर माने जाते हैं इनका के, मैंने आपको अभी बताई थी उनकी क्रिएशन मिथ के अंदर कहानी की, उनकी वाइफ और वो दोनों जो हैं वो पहले महिला और पुरुष थे, पहला कपल था उस पूरे सिविलाइजेशन का, और वो क्रिएशन मिथ की कहानी में भी एडेड है। तो ये पहले किंग भी हैं, पहले मानव भी हैं और इनके देवता भी हैं। ये वो व्यक्ति थे जो कि पहले राजा बने, इनका लोगों को कंसोलिडेट किया, इकट्ठा किया, उनको सिखाया कि प्लांट्स को कैसे ग्रो करना है, मतलब खेती कैसे करनी है, वेपन्स कैसे बनानी है, साथ में रहना कैसे है, कम्युनिटी में कैसे रहना है, रिसोर्सेस को कैसे शेयर करना है और दूसरे देवताओं की पूजा कैसे करनी है। ये सारी चीज़ें इन्होंने मैन को कैपैक ने सिखाई। तो ये इनके लिए एक ईश्वर की तरह हैं, पूजनीय हैं और इनकी एंसेस्टर भी हैं और इनके देवता भी हैं।
पैंचा मामा जो हैं, जिनके भी आगे मामा लग गया उसका मतलब है वो मदर का, मदर बता रहा है। तो पैंचा मामा मतलब गॉडेस ऑफ अर्थ, यानी मदर गॉडेस इनको कहा जाएगा। और ये वीरो, वीराकोचा जो कि क्रिएटर गॉड हैं, उनकी वाइफ भी हैं। इन्होंने लोगों को, ए, कोका लीव्स दी, कोका लीव्स दी, बियर दी, प्रे करना सिखाया और मेजर एग्रीकल्चरल ओकेजन्स बताए किस तरह से करना है। लोगों को एक तरह से वो भी चीज़ें दी जो कि इंटरटेनमेंट, एंजॉयमेंट और, अ, दूसरी चीज़ों से भरी हुई हैं, तो वो हैं। उसके अलावा कोचा मामा जो हैं वो गॉडेस ऑफ सी हैं। सचा मामा जो हैं वो मदर ट्री हैं, जिनको एक स्नेक और विद दो हेड के स्नेक की तरह रिप्रेजेंट किया गया है। और यूचू मामा जो हैं उनको भी एक स्नेक की तरह रिप्रेजेंट किया गया है, लेकिन ये है मदर वाटर, मदर वाटर है ये। तो कई सारे देवताओं की यहाँ पे बात करी, कई देवता हैं और देव, देवियां हैं इनकी जिनको ये इस तरह से रिप्रेजेंट करते हैं। इनका अगर देखें तो फीचर्स आपको सामान्यतः दिखेंगे कि मॉर्फो मॉर्फिक है, एंथ्रोमॉर्फिक है सॉरी, जिसमें इंसानी स्वरूप इनको दिया गया है, लेकिन उनके कुछ फीचर्स अलग बदल दिए कि किसी के पास स्नेक फीचर है, किसी के पास पंख है, किसी के पास कुछ है। तो बाकी बॉडी जो है वो ह्यूमन जैसी है, लेकिन कुछ कुछ चीज़ें इनमें आपको देखने को मिलती हैं, अलग देखने को मिलती हैं। तो ये इनका religion के जो गॉड और गॉडेस हैं उनको इस तरह से इन्होंने रिप्रेजेंट किया। और इनकी कला जो थी इनका लोगों की वो भी काफ़ी पॉपुलर थी। आर्किटेक्चर इनका चाहिए बात करो, चाहे इनकी आर्ट की बात करो, जिसमें बड़े बढ़िया कलर ही इस्तेमाल करते थे, काफ़ी इनको नॉलेज था इस चीज़ का, तो वो काफ़ी डेवलपमेंट हो रखा था इनका ऑलरेडी। कॉम्प्लिकेटेड से बिलीव थे, लेकिन आर्ट के मामले में काफ़ी आगे थे। टेम्पल्स और श्राइन्स की बात करें अगर हम, तो वो चीज़ें आपको बताती हैं कि वहाँ पे किस तरह के रिचुअल्स हुआ करते थे। मेनली आर्कियोलॉजिकल अब एविडेंस निकालें तो, तो जो यहाँ पे टेम्पल्स थे उनको मेनली उन टेम्पल्स में लोग कौन रहते थे? मेनली प्रीस्ट रहते हैं, उनके अटेंडेंट रहते थे और कुछ चोजन वुमेन, कुछ इस तरह की, की लेडीज रहती थी जिनको चूज करके यहाँ पे रखा जाता था, जिनको पूरी तरह से चेस्टिसिटी का वो रखा जाता था। हमेशा वो मतलब कि शादी नहीं कर सकती थी, किसी के साथ कोई रिलेशन नहीं रख सकती थी, एज ए वुमन किसी मेल के साथ वैसे कनेक्ट नहीं हो सकती थी। उनको ये लोग यहाँ पे रहते थे और इनकी ड्यूटी होती थी कि रिचुअल फूड बनाना है, यहाँ पे सेक्रेड फायर को मेंटेन रखना है, यहाँ पे गारमेंट्स को वेव, वेव करना है, बनाना है, बुनना है, कपड़े बुनाना है रिचुअल यूज़ के लिए, ये सब चीज़ें होती थी। टेम्पल्स में यहाँ पे आपको बहुत बड़े सेलिब्रेशंस देखने को नहीं मिलते हैं, ज़्यादातर जो सेलिब्रेशंस और सेरेमनी होती थी वो टेम्पल से बाहर होती थी और टेम्पल के अंदर सिर्फ कुछ लिमिटेड चीज़ें ही होती थी और कुछ सेरेमनीज और कुछ ही चीज़ें होती थी। तो ये कुस-, कुस्को का सन टेम्पल है, काफ़ी पॉपुलर है, सबसे बड़ी बिल्डिंग और सबसे बड़े टेम्पल्स में से ये इनके यहाँ पे माना जाता है, जहाँ पे अंदर आपको कुछ इस तरीके की मूर्तियाँ, अ, और कुछ इस तरीके के आर्किटेक्ट्स, आर्टिक्राफ्ट मिलते हैं, देखने को मिलते हैं, जिसमें देखते हैं कि इनके गॉड्स को किस तरह से मानते थे। तो कुस्को का टेम्पल काफ़ी पॉपुलर है। उसके अलावा आप पूरी सिटी में अगर आप देखेंगे कुस्को में, जो कि राजधानी थी और जहाँ पे पैटर्न गॉड जो है वो कुस, अ, इंती गॉड थे। तो सन गॉड इंती के काफ़ी यहाँ पे टेम्पल्स आपको देखने को मिल जाते हैं। इन टेम्पल्स में सेक्रीफाइस भी होते थे, हर तरीके के सेक्रीफाइस यहाँ पे होते थे, जिसमें human sacrifice भी इंक्लूड है, जिसकी हम आगे बात करेंगे। तो Inca religion में आपको जहाँ जहाँ पे Inca empire था उस पूरी जगहों पे अर्जेंटीना, चिले से लेकर अर्जेंटीना तक आपको देखने को मिलते हैं कि कुछ छोटी छोटी होली साइट्स यहाँ पे बनी हुई हैं और स्पेशली सन टेम्पल सबसे ज़्यादा मिलते हैं। और ये वो जगह है जो सबसे खूबसूरत जगह है 2007 में तो ये विश्व के सात अजूबों में शामिल थी और यूनेस्को हेरिटेज साइट में तो ये है ही। मांचा पीचू जो कि इनके एक नौवे राजा inca यापुनुकुई ने बनवाया था, ये जगह थी एक फोर्ट्रेस, इसको सेंचुरी कहा जा सकता है, जिसमें एक हज़ार के आसपास लोग रहते थे और ये एंडीज माउंटेन्स के हाईलैंड्स के ऊपर स्थापित है। बहुत बड़ी एक जगह है जहाँ पे पहाड़ की ऊपर, पहाड़ की ऊंचाइयों के ऊपर ये लोग जो है यहाँ पे रहते थे और कमाल का यहाँ पे इन्होंने एक तरह से बना रखा है। तो उरुबाम्बा जो रिवर है उसके पास और ऊपर पहाड़ी के ऊपर ये बनी हुई जगह है, ये यूनेस्को हेरिटेज साइट भी है। उसके अलावा अगर बात करें तो कुछ इनके पास हुकास भी होते थे। हुकास एक सेक्रेड साइट्स होती थी, सही से मैं प्रोनाउंस नहीं कर पाऊँ तो माफ़ी चाहूँगा। ये माउंटेन हिल्स और ब्रिज जैसे छोटे छोटे मैन मेड टेम्पल्स बनाए जाते थे। मैन मेड टेम्पल्स थे, टेम्पल प्रॉपर टेम्पल नहीं कहा जा सकता, एक तरह से छोटे छोटे ऐसे वो चीज़ें बना देते थे ये कुछ पत्थरों से, जिसमें कुछ कुछ रिचुअल्स होते थे इनके और कुछ मम्मी बंडल्स भी यहाँ पे होते थे। मम्मीफिकेशन आपको पता होगा ना कि चाइनीज, चाइना के अंदर, जैसे इजिप्ट के अंदर और अमेरिकी महाद्वीप के अंदर कई ऐसी सभ्यताएं आपको देखने को मिलती हैं जहाँ पे लोग अपने एंसेस्टर्स की डेड बॉडी को प्रोटेक्ट करके रखना चाहते थे। कुछ उसके ऊपर लेप लगा के, कुछ केमिकल का इस्तेमाल करके उन बॉडीज को ममीफिकेशन किया जाता था, उनको बचा के रखा जाता था। तो यहाँ पे मम्मी बंडल्स आपको मिलते हैं इन हुकाउस में और यहाँ पे मैं आगे आपको तस्वीरें भी दिखाऊंगा। तो कुछ ऐसे माउंटेन्स के ऊपर इन्होंने हुकास बना रखे थे, बड़े बड़ी यहाँ पे साइट्स आपको देखने को मिलती हैं। प्रीस्टहुड की अगर बात करें, प्रीस्टहुड यानी कि किसी भी religion के अंदर जो religion को समझाने वाले लोग हैं, जो सेरेमनी करते हैं या जो भी लोग होते हैं, वो प्रीस्ट कहलाते हैं मेनली। और ये प्रीस्ट का जो यहाँ पे टाइटल था वो उमो होता था। प्रीस्ट को ये उमो बोलते थे। प्रीस्ट तो एक इंग्लिश का शब्द हो गया ना वैसे ही। और जो चीफ प्रीस्ट होता था वो होता था विला, विलाक उमो। और ये नोबल लिनेज से आता था। नोबल, नोबल लिनेज यानी कि जो वो पहले एंसेस्टर्स जिनको मेन inca माने जाते थे उनसे आते थे, जिनके पास एक प्रिविलेज होती थी, जिनके पास ज़्यादा सोशल हायरार्की में ऊपर पद होता था, नोबल माने जाते थे। इनको ज़्यादा ताकतें थी और यही समझाते थे religion को, उनके ट्रेडिशंस को, उनके रिचुअल्स को, सभी चीज़ें, सारी पावर्स इनके पास थी। ये व्यक्ति जो है ये मैरिड होता था, इसके पास सारी ताकत थी। ये ऐसा नहीं कि इसको वो वैसा रहना पड़ेगा कि ताउम्र विवाह नहीं कर सकता, ऐसी कोई चीज़ नहीं थी। इसके पास श्राइन्स और टेम्पल्स की सारे ताकतें इसके पास हुआ करती थी। ये किसी भी प्रीस्ट को अपॉइंट कर सकता है, किसी भी प्रीस्ट को हटा सकता है उसके पद से। विलास उमो की मैं बात कर रहा हूँ, तो ये चीफ प्रीस्ट होता था।
ओके, तो उस तरह से चीजें चलती थी। ये चीजें चलती चलते उसके बाद, और शुरुआत से ही यंग एज में ही किसी प्रीस्ट को चुन लिया जाता था, उसको प्रैक्टिस सिखाई जाती थी, उसको धीरे धीरे एक ट्रेनिंग सी चलती थी उसकी कि किस तरह से religion को फॉलो करना है, सेरेमनीज को परफॉर्म करवाना है, लोगों को समझाना है, ये सब चीजें प्रीस्टहुड चलती थी। डिविनेशन की अगर बात करें, मतलब फ्यूचर प्रेडिक्शन हो, देवी दिव्य वाणी जो है उसको कैसे समझा जाए, देवताओं की क्या इच्छा है उसको समझा जाए, तो ये बहुत महत्वपूर्ण था। और देवताओं की इच्छाओं को हमेशा ध्यान में रखा जाता था। कोई भी इंपॉर्टेंट काम होता था उससे पहले इन प्रीस्ट से, ओरेकल से और जो भी लोग देवताओं से जुड़े रहने के बीच का जरिया माने जाते थे, उनसे सलाह ली जाती थी कि क्या हम ये काम करें, ये काम करें, क्या ईश्वर की इसमें मर्जी है। तो उसका प्रेडिक्शन होता था, अलग-अलग चीज़ें उसमें आंकी जाती थी, अलग-अलग चीज तरीके के रिचुअल्स हुआ करते थे। तो ये चीज़ें थी, हर तरीके की चीज़ों में ये डिविनेशन इंपॉर्टेंट था। चाहे बीमारी को एक, ए, वो डायग्नोस करना हो, किसी क्राइम को अन, वो करना हो कि कोई किसी ने जो क्राइम किया है उसको पनिशमेंट देना हो, कि ईश्वर की मर्जी ही हर चीज़ में महत्वपूर्ण थी, चाहे जुडिशियल फंक्शन क्यों ना हो कि किसी को स-, अ, न्याय करना है, राजा भी न्याय करेगा तो उसमें भी डिविनेशन का एक महत्वपूर्ण रोल हुआ करता था। उसके अलावा डिविनेशन में एक ये भी चीज़ थी कि देवताओं को खुश करने के लिए और देवता क्या चाहते हैं उसको जानने के लिए कई बार सेक्रीफाइस भी किए जाते थे। और ओरेकल्स, आपको पता होगा ओरेकल क्या होता है, ओरेकल डिविनेशन के बीच का माध्यम होता है। और ये सिर्फ डि-, यहाँ पे ही नहीं, आपको ग्रीक religion में बहुत महत्वपूर्ण तरीके से दिखाने को, देखने को मिलता है। ग्रीक religion में मैंने एक कहानी भी आपको बताई थी, और अगर आपने 300 मूवी देखी है तो उसमें आपको एक बात याद होगी कि 300 मूवी में जो लियोनाइडस राजा होता है वो सिर्फ 300 लोगों को लेके क्यों चलता है? उसके पास तो बहुत बड़ी सेना थी, पूरी सेना को ले जाता है स्पार्टा की और फिर अटैक कर देता। नहीं किया उसने, क्यों नहीं किया? क्योंकि वो ओरेकल्स के पास जाता है। वो जो प्रीस्ट होते हैं, जो पंडित होते हैं, जो एक ओरेकल्स को, एक लड़की को इस तरह से दिखाते हैं कि ये जो है वो ईश्वर से डायरेक्टली कनेक्टेड है और ये बताएगी कि ईश्वर क्या चाहते हैं, तो वहां पे वो ओरेकल्स मना कर देते हैं कि आप पूरी सेना को अपने साथ जाके ले जा नहीं सकते और फ्रांस के, अ, फ-, अ, सॉरी, फारसियों के साथ लड़ाई नहीं लड़ सकते क्योंकि ईश्वर की मर्जी के खिलाफ है, ये अशुभ है, ऐसे बात करते हैं। तो वो ओरेकल की मर्जी बहुत महत्वपूर्ण है, वो डिविनेशन होता है। वो डिविनेशन जो है वो इनके पास भी था और इनका एक अलग सिस्टम था, लेकिन बेसिकली ईश्वर की मर्जी के खिलाफ कोई काम ये नहीं करना चाहते थे, ईश्वर को खुश करके ही, अपीज करके ही हर चीज को करना चाहते थे और यही इन्होंने यहाँ पे भी करने की सोची थी। यहाँ पे भी उसका ये अलग-अलग तरीका ढूंढ, ढूंढते थे। फायर को भी एक बहुत इंपॉर्टेंट मीडियम माना जाता था स्पिरिचुअल कॉन्टैक्ट का, कि फायर क्या है, कैसे काम कर रही है आपके यहाँ पे, तो उसका स्पिरिचुअल कॉन्टैक्ट माना जाता था। कन्फेशन एक और महत्वपूर्ण काम था प्रीस्ट्स का और रिचुअल डिविनेशन का, क्योंकि आप क्रिश्चियनिटी में आप देखते हैं आज के समय फादर के सामने जाके एक कन्फेशन बॉक्स में लोग जो हैं अपने क्राइम्स को कन्फेस करते हैं, जिससे उनको हल्का फील होता है और उनको लगता है कि ईश्वर उनको उनकी गलतियों के लिए माफ़ करेंगे और वो अपना पश्चाताप कर लेते हैं। तो ये जो चीज़ है यहाँ पे भी इनका religion में भी आपको देखने को मिलती है। और यहाँ पे देखने को मिलता था कि एक और इम्पोर्टेंट चीज़ यहाँ पे सिर्फ कन्फेशन इसी चीज़ से जुड़ा हुआ नहीं था। अय्यल्लू जो था वो सबसे छोटी पॉलिटिकल यूनिट और सबसे छोटी सोशल यूनिट हुआ करती थी। जैसे कि एक छोटी सोसाइटी हो गई, एक छोटा कबीला हो गया, ये अय्यल्लू कहलाता था। उस अय्यल्लू के बाद अय्यल्लू अय्यल्लू जड़ के local एडमिनिस्ट्रेशन बनता था और फिर बड़ा एडमिनिस्ट्रेशन बनते बनते एक पॉलिटिकल यूनिट बनती थी। तो एक अय्यल्लू के अंदर कोई भी आदमी अगर बुरा काम करता है, कुछ गलत करता है, सही तरीके से सेरेमनीज को फॉलो नहीं करता है और स्ट्रिक्ट रूल रेगुलेशंस को फॉलो नहीं करता है, तो उसका जो हर्जाना है वो उस पूरे अय्यल्लू को भुगतना पड़ता है, उसके पूरे समाज को भुगतना पड़ता है। तो उसकी वजह से फिर गलत चीज़ें होती हैं, भूकंप आते हैं, उसकी वजह से कोई गलत चीज़ें होती हैं, उनके यहाँ पे खेती नहीं होती है, किसी की आकस्मिक डेथ हो जाती है, ये चीज़ें इनका बिलीफ था। तो इसलिए कन्फेशन बहुत ज़रूरी था और उस व्यक्ति को बाद में बताया जाता था कि तू अपना कन्फेशन कर या फिर कुछ सेक्रीफाइस कर जिसकी वजह से ईश्वर तुम्हें माफ़ कर दें और तुम्हारी ज़िंदगी में एक बेहतर तरीका हो जाए और तुम्हारा अयुल्लू जो है वो भी खुश रहे। तो ये जो चीज़ें हैं इसको बोला जाता था कन्फेशन और ये जो सिस्टम था इसको होचा कहा जाता था। और क्राइम जो है, कोई भी व्यक्ति किसी भी तरीके का क्राइम करता था उसको कन्फेस किया जाता था, उसको कई बार पनिशमेंट भी मिलती थी उस क्राइम के लिए। अगर कन्फेस नहीं किया तो, तो मिलेगी मिलेगी नहीं, कई बार माफ़ भी कर दिया जाता था। तो वो व्यक्ति जो है वो डिवाइन रैथ से बच सकता था अगर उसने एक तरह से कन्फेशन कर दिया है तो वो ईश्वरीय प्रकोप से बच सकता है। लेकिन सेक्रीफाइस भी होते थे और ये एक बहुत ही महत्वपूर्ण चीज़ थी इस इनका religion में। और ना केवल इनका religion में बल्कि जो आपको अमेरिकन रिलीजन्स मिलते हैं, नॉर्थ अमेरिका, साउथ अमेरिका में जो अमेरिकन religion जो भी आपको देखने को मिलते हैं, उनमें आपको सेक्रीफाइस का एक महत्वपूर्ण सिग्निफिकेंट रोल देखने को मिलता है। इनका मानना था कि सेक्रीफाइस जो है वो हार्मनी, ईश्वर के साथ हार्मनी मेंटेन करने के लिए बहुत महत्वपूर्ण है और अपनी सोसाइटी को की वेल बीइंग के लिए भी बहुत महत्वपूर्ण है। और जो भी सेक्रीफाइस होते थे, मोस्ट कॉमन जो सेक्रीफाइस होते थे उसको कैपा कोचा कहा जाता था, जिसमें यंग बच्चों की बलि दी जाती थी। सोचिए, यंग छोटे बच्चों की बलि दी जाती थी। सोच के थोड़ा रूह कांप जाती है कि छोटे बच्चों को आप बलि दे देते हैं, उनकी जान ले लेते हैं ईश्वर को अपीज करने के लिए। लेकिन ये सिस्टम था उनका तो था, हम क्या कर सकते हैं। उसके अलावा और भी चीज़ें होती थी, लामा, गोल्ड, सिल्वर, ये सब चीज़ें तो चढ़ावा करते ही थे। लेकिन अपने देवताओं को खुश करने के लिए, और देवताओं को खुश कब किया जाता था, जब कोई क्राइसिस होते थे, जैसे कि कुछ डिजास्टर आ गया, नेचुरल डिजास्टर, भूकंप वगैरह जैसी चीज़ें हो गई, कोई वॉर हो गया, उसको अपीज करने के लिए कि देवता हमसे नाराज हैं, उनको कुछ चाहिए, वो ब्लड के प्यासे हैं, तो उनको ब्लड चढ़ाया जाता था। और वो ब्लड बच्चों का, लड़कियों का, कई बार यंग लड़कियों का यहाँ पे वो दिया जाता था, फिजिकल परफेक्शन वाली लड़कियों का यहाँ पे human sacrifice किया जाता था। इस तरह से चीज़ें होती थी और ये इसके कई सारे अवशेष आपको देखने को मिलते हैं। उसके अतिरिक्त ये तो देवताओं को खुश करने की बात ही हो गई, लेकिन कई बार यहाँ पे पनिशमेंट, क्राइम्स के पनिशमेंट के लिए भी सेक्रीफाइस दिया जाता था और देवताओं के सामने उसकी बलि चढ़ा दी जाती थी कि इस आदमी ने ये पाप किया है तो इसका यही नतीजा होना चाहिए। और एडल्ट्री जैसे, चोरी जैसे पापों के लिए और क्राइम्स के लिए उनको ये पनिशमेंट दिया जाता था। और साथ में ये भी रहता था कि इससे वार्निंग भी मिल जाए कि दूसरे लोग जो है वो ऐसे काम ना करें, पापी काम ना करें। 1527 की बात है कि इनका एक religion, इनका एक एम्पायर था, एम्परर था, इनका राजा था जिसका नाम था inca ह्यूना कैपैक। और माना जाता है जब वो व्यक्ति, जब उसकी डेथ हुई तो उसके टाइम पे तकरीबन 4000 से ज़्यादा लोगों को, जो सर्वेंट, कोर्ट ऑफिशियल, फेवरेट और बच्चे, इन सभी को मिला के 4000 लोगों की बलि दी गई थी। इतना बड़ा human sacrifice किया गया था एक राजा की मृत्यु के समय पे। तो इतने बड़े स्तर पे सेक्रीफाइस होते थे। चाइल्ड सेक्रीफाइस को यहाँ पे क्यूआप का ह्यूचा कहा जाता था। ऐसी ऐसी चीज़ें होती थी और इनके रूलर को सपा inca कहा जाता था। लेकिन सपा inca की डेथ हो, इनका कोरोनेशन हो या कुछ भी हो, उस समय बहुत बड़े स्तर पे बलि दी जाती थी। तो लोगों को यहाँ पे इस तरह से बलि दे के उनकी जान ले ली जाती थी और ये चीज़ें यहाँ पे हो रही थी। यहाँ पे लड़कियों की बलि दी जा रही थी, बच्चों की बलि दी जा रही थी और बड़े लोगों की भी बलि दी जा रही थी। फेस्टिवल्स की अगर बात करें तो 30 दिन का इनका कैलेंडर होता था, एक 30 ही दिन का पर, परमानेंट कैलेंडर हुआ करता था इनका। और इनका कैलेंडर इतना पॉपुलर नहीं है जितना माया का कैलेंडर है। माया सिविलाइजेशन का कैलेंडर की तो हमने बात की थी, आपको पता ही है ना, वो 2012 में दुनिया खत्म होने वाली जो मिसअंडरस्टैंडिंग थी वो माया सिविलाइजेशन वाली थी। तो इनका भी कैलेंडर था ऐसा। और टू इनके वर्जन माने जाते हैं स्कॉलर्स का ये मानना है कि जिसमें एक तो जो था जिसमें सेरेमनीज कब करनी है, सेक्रीफाइस कब परफॉर्म करनी है कुछ में, वो इंपॉर्टेंट था। और दूसरा ये था कि एग्रीकल्चरल प्रैक्टिसेस कब करनी है, कि कौन सी खेती को कब बोना है, कैसे काटना है, कब क्या टाइम होगा। तो वो एग्रीकल्चर प्रैक्टिस के लिए एक कैलेंडर होता था और एक दूसरा वर्जन होता था वो सेक्रीफाइस और रिलीजियस पॉइंट ऑफ व्यू से होता था, सेरेमनीज वगैरह के लिए हुआ करता था। इस तरह से चीज़ें चलती थी और इस तरह से ही कई सारे इनके फेस्टिवल्स होते थे। एंसेस्टर्स वर्शिप और ममीफिकेशन भी ये लोग करते थे। जैसा कि मैंने आपको पहले बताया कि इनके लिए ओल्डर जनरेशन बहुत महत्वपूर्ण थी, उनको पूजते थे और ओल्डर जनरेशन की पूजा करना इनके पहले से चल रहा था, जो यहाँ पे पहले से सिविलाइजेशन रह रही थी उनके भी ये चीज़ें चल रही थी और इन्होंने भी उस चीज़ को कंटिन्यू किया। और इन जो डिसीज लोग थे, जो जिनकी डेथ हो चुकी थी, उनको ये चढ़ावा भी चढ़ाते थे बाद में, उनको ऑफरिंग्स भी दी जाती थी। एंसेस्टर्स की पूजा के साथ साथ उनको भी ऑफरिंग दी जाती थी, जैसे देवताओं को दी जाती थी उनकी तरह उनको भी गुड्स और फूड चढ़ावा दिया जाता था। तो इनके जो पुराने राजा थे, पुराने इनके एंसेस्टर थे इनका, उनको ये उस तरह से रखते थे। उसके बाद जो इनके रूलर्स थे और स्पेशली इनके जो बड़े पदों पे कम्युनिटी मेंबर्स रहे थे इम्पोर्ट, उनको ये ममीफाइड करते थे। ममीफाइड यानी मम्मीफिकेशन कर देना किसी बॉडी को पहले जो डेथ के बाद ही, इस तरह से इनके यहाँ पे कुछ कुछ ममीफिकेशन मिले हैं कि पहले तो उसके ऊपर कुछ लेप लगा दिया जाता था अल्कोहल और दूसरी जो चीज़ें हैं जिसमें मैं आपको बताऊंगा किस तरह से करते थे, अल्कोहल में और उसके बाद टेक्सटाइल में लपेट के और कुछ इस तरीके की चीज़ें होती थी, उसी पोजीशन में उसको कोल्ड कर दिया जाता था, उसको बांध दिया जाता था। तो ममीफाई करना ये करते थे। और उसके बाद जब उन कई बार उन मम्मीज़ की ये पूजा करते थे, एंसेस्टर पूजा की तरह उनको करते थे, कभी कुछ कुछ मौकों पे उनको बाहर निकाला जाता था, बाकी उनको ये एक जगह रखते थे, टॉम्स के अंदर रखते थे, स्पेशल रूम्स जो होते थे म्यूजियम्स में उनके अंदर रखते थे, सेक्रेड केव्स में रखते थे। अगर बात करें हाईलैंड ऑफ कांजा टाम्बो की, तो वहाँ पे 1800 से ज़्यादा मम्मीज डिस्कवर किए गए थे स्पेनिश के द्वारा, जब स्पेनिश रूल यहाँ पे स्टेब्लिश हो गया था उसके बाद। तो कई ममीफिकेशन इन्होंने किए और इनको कभी-कभी ओकेजनली बाहर निकाला जाता, कोई इवेंट हुआ जैसे मैरिज का इवेंट हुआ या कोई हार्वेस्टिंग का इवेंट हुआ, उस समय इनको निकाला जाता था, इनकी पूजा की जाती थी, इनकी, इनको पार्टिसिपेशन दिखाया जाता था, एक तरह से इनको एक तरह से महत्व दिया जाता था, इनको ऑफरिंग्स दी जाती थी, तो उस तरह से ममीफिकेशन इनका किया जाता था। लेकिन ये सब चीज़ें तो हुई, लेकिन उसके बाद भी सारी चीज़ें हमने लगभग कवर कर ही ली हैं, ज़्यादा उससे ज़्यादा चीज़ें यहाँ पे हमें मिलती नहीं है, लिखित में तो मिलती नहीं है, बाकी हमने जो आर्कियोलॉजिकल एविडेंस है उसके आधार पे ही देखा जाता है। लेकिन फाइनली ये Inca empire जो है वो डिक्लाइन कैसे हुआ? फिर फिफ्टीन सेंचुरी में कुछ लोगों ने यहाँ पे देख लिया था, विजिट कर लिया था। फिफ्टीन सेंचुरी में यूरोपियंस आ चुके थे, स्पेशली स्पेनिश लोग सबसे पहले यहाँ पे पहुंचे थे। और 1533 में फ्रांसिस्को पिजारो नाम का एक व्यक्ति, जो एक स्पेनिश कॉन्क्वेस्टाडोर था, एक मान सकते हैं आप जो लड़ाई लड़ने वाला योद्धा था और एक तरह से ट्रेवलर था, ये यहाँ पे आता है और इसने जाके इनका रूलर अटाहुलापुका की हत्या कर दी। और उस समय वो पीरियड जो चल रहा था उस समय इनका साम्राज्य के नॉर्दर्न पार्ट के अंदर कुछ सिविल वॉर जैसी सिचुएशन भी चल रही थी, क्योंकि इनका लोगों से कुछ लोग खुश नहीं थे, संतुष्ट नहीं थे इनके साम्राज्य के चलाने की नीतियों से। तो यहाँ पे एक सिविल वॉर हो जाता है और सिविल वॉर होने के बाद इनका सिविलाइजेशन जो है वो वीक पड़ जाता है। और उसी दौरान यूरोपियंस अपने साथ साथ बहुत सारी बीमारियां लेके आते हैं, जिसमें स्मॉल पॉक्स जो सबसे बड़ी डिजीज होती है, जिसमें inca civilization की तकरीबन 60% से ज़्यादा आबादी जो है वो मर जाती है। उसके बाद वीक पड़ जाता है और वीक पड़ने के बाद धीरे धीरे Inca empire को फाइनली 1572 की लड़ाई में हरा दिया जाता है यूरोपियंस के द्वारा, स्पेनिश लोगों के द्वारा, और ये Empire फिनिश हो जाता है। लिगेसी और इनके बारे में मैं बात ऑलरेडी कर चुका हूँ, लेकिन इनका जो सोसाइटी थी, इनका जो कल्चर था, वो हमेशा के लिए इस कॉन्क्वेस्ट के बाद बदल गया।
क्योंकि यहाँ पे ना तो पुराना religion रहा, ना पुराने belief रहे, ना पुराने लोग रहे। और उसके बाद यहाँ पे यूरोपियंस ने, स्पेनिश लोगों ने अपने आप को पूरी तरह से थोप दिया, अपने religion को भी थोप दिया और अपने पॉलिटिकल इंस्टीट्यूशन को भी इनके ऊपर थोप दिया। और ये लोग जो हैं उनके गुलाम बन गए, उनकी कॉलोनी बन गए और इनका Empire जो है, जो कि पहले इतना बड़ा साम्राज्य हुआ करता था साउथ अमेरिकी महाद्वीप के अंदर, तो सिविलाइजेशन जो है उसका अंत हो गया। और उसके बाद यहाँ पे स्पेनिश रूल आया इस पूरे क्षेत्र में। स्पेशली अगर बात करें साउथ अमेरिका के इस पूरे क्षेत्र के अंदर स्पेनिश लोगों का रूल हुआ करता था इस वाले क्षेत्र में स्पेसिफिकली। यहाँ पे कुछ क्षेत्र में पुर्तगालियों का भी रूल था। अगर बात करें यहाँ पे आज के समय, तो यहाँ पे कोलंबिया से लेके Ecuador, Peru, Bolivia, Argentina, Chile, इन सभी देशों के अंदर एक समय पे ये इनका साम्राज्य हुआ करता था। अब जियोग्राफी बदल गई, डेमोग्राफी बदल गई, लोग बदल गए और यहाँ के जो नेटिव्स थे उनकी तादाद बहुत कम रह गई, लेकिन वो भी इन लोगों के साथ मिल गए जो कि बाद में यूरोपियन हैबिटेंट के थे और यूरोपियंस कल्चर को ज़्यादा मानते थे। तो इस तरह से चीज़ें हुई। होपफुली चीज़ें क्लियर हुई होंगी आपको। तो Success Plus Academy के साथ आप जुड़े रहिए। Success Plus Academy की एप्लीकेशन को भी डाउनलोड कीजिए, इसका वेब पेज है, इसको भी जाके आप यहाँ से एक्सेस कर सकते हैं अगर आप लैपटॉप इस्तेमाल करते हैं तो, जहाँ पे आपको इन वीडियोस की पीडीएफ मिल जाएंगी, इनसे रिलेटेड वीडियो लेक्चर्स भी मिल जाएंगे। साथ में आप Success Plus Academy के जो प्रीमियम कोर्सेज हैं उनको भी एक्सेस कर सकते हैं। बहुत अप्रोप्रिएट प्राइस में आपको ये मिलेंगी। Modern history, worldhistory, biology और उसके अतिरिक्त और भी आने वाले समय में कोर्सेज आएंगे। Religion का भी हमारा एक कोर्स यहाँ पे अपलोडेड है, तो वो भी आप परचेज कर सकते हैं और चैट सेक्शन के माध्यम से मुझसे आप जुड़ सकते हैं। कोर्सेज अगर आप परचेज करोगे तो वहाँ पे आपको सब चीज़ें मिलेंगी, वीडियो लेक्चर्स मिलेंगे, उनसे रिलेटेड नोट्स भी मिलेंगे, उनसे रिलेटेड आपको टेस्ट भी मिलेंगे, ताकि आप अपना आकलन भी कर सकें कि आपने जो सीखा है वो आपको कितना आता है। साथ ही बाकी प्लेटफॉर्म्स तो हैं ही, इंस्टाग्राम है, टेलीग्राम है, फेसबुक है, इनको आप ज्वाइन ज़रूर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा अगर आपको अच्छा लगता है कंटेंट, और शेयर भी कर दीजिए अपने दोस्तों के साथ अगर अच्छा लगता है तो। So thank you so much for watching this video. Have a good day, see you next class.